एक युग था, कई अक्षौणी सेनाएँ आमने सामने युद्ध के मैदान में खड़ी नजर आती थीं। युद्ध तो आज भी उसी स्तर पर चल रहा है, लेकिन अब रणभूमि है ऑप्शंस का बाजार। और ऑप्शंस के बाजार में चल रहे इस युद्ध का अगर आंखों देखा हाल जानना हो तो Option Chain को देखना चाहिए। अगर आप भी Option Chain के जरिए कैसे जबरदस्त Trading के मौके पहचाने जाते हैं ये जानना चाहते हैं तो आज का वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, जय श्री राम। देखिए, ऑप्शंस के समर में कॉल और पुट के ओपन इंटरेस्ट की शक्ल में बड़ी-बड़ी सेनाएं दोनों तरफ खड़ी होती हैं और अगर आपने ये युद्ध ठीक से समझ लिया तो कहां पर बिकवाली आएगी, कहां खरीदना है, इस बड़ी समस्या का हल केवल Option Chain को देखकर किया जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहले जान लीजिए कि ओपन इंटरेस्ट होता क्या है। ओपन इंटरेस्ट है कि कुल कितने सौदे अभी पड़े हुए हैं, यानी कि खरीदार और बिकवाल के बीच में कितने ऐसे अनुबंध, कॉन्ट्रैक्ट्स हुए हैं जो कि अभी तक ओपन हैं, उसकी कुल संख्या को ओपन इंटरेस्ट कहते हैं। कॉल एक अलग चीज है और पुट एक अलग चीज है। कॉल के कुल कितने कॉन्ट्रैक्ट्स अभी ओपन हैं, उस संख्या को ओपन इंटरेस्ट कहते हैं कॉल का। और उसी तरह दूसरी ओर पुट का कितने कॉन्ट्रैक्ट्स अभी तक ओपन हैं, खत्म नहीं हुए, समाप्त नहीं हुए, उस संख्या को ओपन इंटरेस्ट कहते हैं। अगर आप इन दोनों संख्याओं का अनुपात निकाल लें तो इस अनुपात को पीसीआर यानी कि पुट कॉल रेशो कहा जाता है। यह होता है पुट यानी कि कितने पुट का ओपन इंटरेस्ट है बनाम कितनी कॉल्स का ओपन इंटरेस्ट है उस एक स्ट्राइक का, इस संख्या को पीसीआर कहते हैं। यह मैजिकल नंबर है, जादुई तिलस्मई नंबर है, यह बात याद रखिएगा। कैसे इन संख्याओं के जरिए आप शेयर का दायरा पहचान सकते हैं, यह मैं अब आपको बताने वाला हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। तो आइए रहस्य पर से पर्दा उठाते हैं और मैं आपको बताता हूं कि इस Option Chain को देखकर कैसे आप सही ढंग से ट्रेड कर सकते हैं। Option Chain में छिपे हुए राज आज आपके सामने बिल्कुल साफ हो जाएंगे। कम ही लोग इसके बारे में जानते हैं, इसका इस तरह से इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पर लोग Option Chain को यूं ही देखते हैं, लेकिन अगर आप इसको गहराई से देखेंगे, लॉजिकली देखेंगे, तो बहुत सी चीजें आपको समझ आएंगी और ट्रेड करने का रास्ता भी मिलेगा। तो आइए देखिए, सबसे पहले Option Chain खोलते हैं, एनएसई की वेबसाइट पर जाएं, Option Chain खोलें और ये है निफ्टी के Option Chain. अब देखिए यहां पर केवल एग्जाम्पल के तौर पर एक एक्सपायरी को चुनकर मैं उसकी Option Chain आपको दिखा रहा हूं, लेकिन आप ये कभी भी कर सकते हैं, किसी भी समय किसी भी एक्सपायरी की Option Chain बिल्कुल इसी तरह देखनी है आपको। ये है निफ्टी की Option Chain. निफ्टी याद रखिए सबसे ज्यादा ट्रेड होने वाला इंस्ट्रूमेंट है, बहुत भारी Trading निफ्टी के ऑप्शंस में होती है और इस वजह से इसके ऑप्शन सबसे फेयरली प्राइस्ड होते हैं, वॉल्यूम बहुत अच्छे होते हैं, ओपन इंटरेस्ट बड़ा होता है, तो ये बड़ा आसान है और सबसे सही आपको समझ आएगा। तो इसीलिए निफ्टी के ऑप्शन सबसे पहले देख रहे हैं। ये है निफ्टी का ऑप्शन और ये 14 अक्टूबर 2021 के एक्सपायरी की Option Chain है जो कि आपके सामने मैंने एग्जाम्पल बतौर खोली है। अब आप जानते हैं कि Option Chain में जो मिडल कॉलम होता है इसमें सारी स्ट्राइक्स होती हैं। निफ्टी की स्ट्राइक्स 50-50 के अंतराल पर लिखी होती हैं। और लेफ्ट में ये जो सारा डेटा है ये सब कॉल्स का है और राइट में जो डेटा आप देख रहे हैं पुट्स का है। इतनी जानकारी आपको मुझे पूरा यकीन है पहले से रही होगी। तो याद रखिए केवल एक एग्जाम्पल है, 17,650 के आसपास मान लीजिए निफ्टी ट्रेड कर रही है और इस तरह की Option Chain आपके सामने लाई जाती है। अब आप इस Option Chain को बड़े ध्यान से देखिए, मिडल कॉलम में सारी स्ट्राइक्स हैं। देखिए जो 50-50 वाली स्ट्राइक्स हैं उनको भुला दीजिए, केवल होल नंबर की स्ट्राइक्स को देखें, यानी कि 17,700, 17,600, 17,500, उसी तरह 17,800, 17,900, 18,000, केवल यही स्ट्राइक्स इंपॉर्टेंट हैं। 50 वाली स्ट्राइक्स को भुला दीजिए। अब आप देखते हैं कि लेफ्ट में, इस सेंटर के कॉलम के लेफ्ट में आप देखते हैं कि कॉल्स का डेटा दिया हुआ है और सेंटर के कॉलम के राइट में दिया हुआ है पुट्स का डेटा। सबसे आखिरी कॉलम पर जाएं, सबसे आखिरी कॉलम है ओआई का कॉलम, यानी कि ओपन इंटरेस्ट का कॉलम। यह है वो सेनाएं जो कि कॉल्स में उतरी हुई हैं और उनके सामने है पुट्स की सेनाएं, और दोनों का आमना सामना आपको इस Option Chain में होता हुआ दिख रहा है। अब देखिए 17,700 की कॉल में आप देखते हैं कि 96,213 लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको दिखाई देता है, 96,213, इस संख्या को याद रखिए। और 17,000 के पुट का ओपन इंटरेस्ट देखें तो लगभग 53,000 के आसपास 17,700 का ओपन इंटरेस्ट है। अगर आप इन दोनों संख्याओं का एक अनुपात निकाल लें, सबसे पहले पुट को रखें, उसके नीचे कॉल की संख्या को रखें, तो एक रेशो निकल आता है और इसको कहते हैं पीसीआर, यानी कि पुट कॉल रेशो।
देखिए, एक पुट कॉल रेशो जिसका जिक्र आप दिन रात सुनते हैं वो पूरे सारे ऑप्शंस का होता है, लेकिन हम यहां पर इंडिविजुअल स्ट्राइक्स का पीसीआर देख रहे हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो कि हर ऑप्शन ट्रेडर को जरूर से देखनी चाहिए। कई सारी चीजें आपको इस पीसीआर के जरिए पता लगेंगी। तो देखिए, जैसे ही आप पुट के ओपन इंटरेस्ट को उसी स्ट्राइक की कॉल के ओपन इंटरेस्ट से भाग कर देते हैं, जो रेशो निकल करके आता है वो 17,700 की स्ट्राइक का पीसीआर है। तो अब आइए देखते हैं कि जो मेजर स्ट्राइक्स हैं अगर हम उनका पीसीआर निकालते हैं तो वो कितना आएगा। देखिए, सबसे पहले आइए 17,400 की कॉल को देखते हैं। 17,400 की कॉल का ओपन इंटरेस्ट है 5100 के आसपास और 17,400 के पुट का ओपन इंटरेस्ट है 76,000 के आसपास। ये लगभग 15 गुना का हो जाता है, 15 टाइम्स, यानी कि पीसीआर 15 के आसपास है। इसका मतलब एक कॉल के मुकाबले 15 पुट यहां पर ऑलरेडी ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। इसी तरह 17,500 की कॉल देखें, 17,500 की स्ट्राइक में आप देखते हैं कि 21,000 का ओपन इंटरेस्ट कॉल में है, 84,000 का ओपन इंटरेस्ट पुट में है, यानी कि लगभग 4 गुना है, तो पीसीआर 4 का है। 17,500 की स्ट्राइक का पीसीआर 4 हो गया। 17,600 की स्ट्राइक का पीसीआर इसी तरह लगभग आप मान के चलें कि 2 का हो गया। 17,700 की स्ट्राइक का पीसीआर निकालें तो लगभग आधे के आसपास है। 17,800 की स्ट्राइक का पीसीआर निकालें तो 1,30,000 कॉल का ओपन इंटरेस्ट है और पुट का ओपन इंटरेस्ट अगर आप देखें तो लगभग 24,000 के आसपास है, तो इस 0.2% के आसपास का पीसीआर बना हुआ है। और इसी तरह से 17,900 की स्ट्राइक का पीसीआर कैलकुलेट करेंगे तो आप पाएंगे कि एक लाख सैंतीस हजार, one lakh, uh, thirty seven thousand का ओपन इंटरेस्ट कॉल में है और उसके मुकाबले पुट का ओपन इंटरेस्ट मात्र 12,000 का है। तो अगर आप इसका भी एक रेशो निकालें तो 12,000 upon one lakh thirty seven thousand, ये लगभग, अ, one upon eleven, one upon twelve के आसपास होगा। तो इस तरह से आप तमाम, अ, जो मेजर स्ट्राइक्स हैं उनका पीसीआर कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आइए अब इस पीसीआर के जरिए निफ्टी की रेंज निर्धारित करते हैं। किस तरह से पीसीआर हमें Trading में मदद करेगा, यानी कि जो संख्याएं हमने अभी कैलकुलेट की हैं, हर स्ट्राइक का पीसीआर कैलकुलेट किया, ये नंबर हमारी क्या मदद करेगा अब इसको समझ लेते हैं। देखिए यहां पर मैजिक नंबर है 10 और वन अपॉन दस, यानी कि वन अपॉन टेन, इन दो संख्याओं को आपको देखना है। देखिए 10 से ऊपर का अगर पीसीआर होता है तो वो मान लीजिए दायरा है, और नीचे की ओर यानी कि इस Option Chain में नीचे की ओर के स्ट्राइक्स देखें तो वन अपॉन टेन के आसपास दायरे का दूसरा छोर मिलेगा आपको, ऊपरी छोर मिलेगा। तो इस तरह से आपको दायरे का पता लगेगा। तो अब आइए देखते हैं 17,500 की स्ट्राइक का पीसीआर है चार, यानी कि 10 से कम है तो ये नहीं चलेगा, लेकिन 17,400 चलेगा क्योंकि 10 से ऊपर का ये पहला स्ट्राइक लेवल है। और उसी तरह से वन अपॉइंट टेन खोजते हैं तो देखिए हम पाते हैं कि 17,900 की स्ट्राइक का पीसीआर वन अपॉइंट इलेवन के आसपास है, यानी कि वन अपॉइंट टेन से ज्यादा है। इसका मतलब ये वो संख्या है जहां पर दायरे का ऊपरी छोर है। तो अगर आप इस ऑप्शन स्ट्राइक को समझते हैं तो आप पाएंगे कि 17,400 नीचे की ओर और 17,900 ऊपर की ओर, ये वो दायरा है जिसमें निफ्टी ट्रेड करेगी। आपको दायरे का पता लगा। आप देखिए इसका फायदा क्या है, 17,900 के आसपास आता है, आपको पता है वहां बिकवाली का दबाव आएगा। 17,400 के आसपास आता है, आपको पता है वहां खरीदारी का समर्थन आएगा। तो ये आपने Option Chain देखकर ये जानकारी निकाली। आइए इसी को आजमाते हैं बैंक निफ्टी के Option Chain पर। तो आइए झटपट देखते हैं बैंक निफ्टी की Option Chain को और समझते हैं कि बैंक निफ्टी की Option Chain में कहां पर हमें ये 10 और वन अपॉन दस का आंकड़ा दिखाई दे रहा है। देखिए इसको केवल एक एग्जाम्पल समझिए, और ये Option Chain उस समय की है जब बैंक निफ्टी 37,500 के आसपास चल रही थी। उस समय Option Chain का इस तरह का हाल था। यहां पर आप ओपन इंटरेस्ट देख रहे हैं दोनों छोर पर, और हम यहां पर देख रहे हैं कि कौन सी वो स्ट्राइक है जहां पर 10 या 10 से ज्यादा का पीसीआर है। तो अगर आप ऊपर की तरफ जाते हैं तो आप देखते हैं कि सैंतीस दो सौ की स्ट्राइक का पीसीआर अगर आप निकालें तो लगभग 4 के आसपास है, ये नहीं चलेगा। लेकिन छत्तीस नौ सौ, हाँ छत्तीस नौ सौ का जो पीसीआर है, इक्यावन लॉट मात्र कॉल का ओपन इंटरेस्ट, और पुट में आप देखिए 1400 का, तो यहां पर बड़ा भारी फर्क है और ये 10 से काफी ज्यादा है, तो ये चल जाएगा, यानी कि छत्तीस नौ सौ, thirty six thousand nine hundred हो गया नीचे का छोर। अब आते हैं ऊपर की तरफ। अब आप देखिए सैंतीस छह सौ का पीसीआर नहीं चलेगा, अड़तीस हजार का पीसीआर आइए देखते हैं, अ, ये भी नहीं चलेगा। अड़तीस हजार एक सौ का पीसीआर आइए देखते हैं, अड़तीस हजार एक सौ है, साढ़े सात सौ और यहां पर है अट्ठाईस सौ, यानी कि वन अपॉइंट फोर, ये भी नहीं चलेगा। लेकिन अड़तीस दो सौ देखेंगे तो दो सौ पिचहत्तर और बत्तीस सौ, यानी कि वन अपॉइंट टेन से ज्यादा। तो ये है देखिए पीसीआर लेवल। अब देखिए अड़तीस दो सौ और छत्तीस नौ सौ, ये दायरा है बैंक निफ्टी के लिए, और ये हमें पता लगा Option Chain को देखकर। और अब आइए इन लेवल्स को जो कि अभी हमने Option Chain के पीसीआर को देखकर निकाले हैं, अगर हम इन्हें चार्ट पर प्लॉट करते हैं तो वो कहां पर आएंगे और क्या बताएंगे। देखिए अगर आप चार्ट पर देखें तो 17,400 ये वो स्तर है जो कि निफ्टी के चार्ट पर यानी कि निफ्टी की Option Chain से नीचे की तरफ निकल करके आया और ऊपर के तरफ जो लेवल निकल करके आया वो था 17,900 का। तो ये है दूसरा लेवल 7900 और हम चार्ट पर भी देखते हैं कि लगभग वही दायरा है जो कि Option Chain की मदद से अभी-अभी हमने कैलकुलेट किया। तो 7900, 17400, 17900 के आसपास बेचने के मौके और 17400 के आसपास खरीदारी के मौके होंगे, क्योंकि ये Option Chain का पीसीआर बता रहा है कि ये इस तरह का स्ट्रक्चर बना हुआ, इस तरह की ऑप्शन की सेनाएं खड़ी हुई हैं। अब देखिए बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी को भी अगर आप इसी समय देखते हैं तो बैंक निफ्टी के लिए जो लेवल्स निकल करके आए हैं वो है नीचे की तरफ 36,900 यानी कि 36,900। देखिए 36,900 लगभग ये स्तर है, ये 36,900 के आसपास के लेवल्स हैं, 36,950 का स्तर है जहां पर चार्ट पर सपोर्ट है। और ऊपर की तरफ हमने देखा बड़ा रेजिस्टेंस 38,200 के आसपास है, 38,200। तो ये देखिए दो स्तर जो कि चार्ट पर भी मेल खा रहे हैं, ये दायरा हमने पहचाना Option Chain की मदद से। तो देखा आपने कि 10 से लेकर 1/10 ये है दायरा जो कि निफ्टी और बैंक निफ्टी पर सटीक काम करता है। और देखिए अगर आप इस तरह से Option Chain को पढ़ना सीख जाएं, थोड़ा सा जटिल जरूर है, थोड़ा गणित भी लगता है, लेकिन अगर मेहनत करेंगे तो बड़ी आसानी से कोई भी इसको सीख सकता है। और अगर आपने दायरा ठीक पहचान लिया तो मान के चलिए आपको यह पता होगा कि खरीदना किस स्तर के आसपास है और बेचना कहां है, इसका भी अनुमान आप ठीक लगा सकेंगे। तो यह है Option Chain को देखने का पेशेवर प्रोफेशनल तरीका जो कहीं और आपको पता नहीं लगता है। तो देखिए ये 10 से लेकर 1/10 का मैजिकल बैंड केवल निफ्टी और बैंक निफ्टी पर लागू होता है, क्योंकि स्टॉक्स में उतनी लिक्विडिटी ऑप्शंस में आमतौर पर नहीं रहती। तो देखिए अगर ये छोटी सी बात आपको समझ आ गई हो तो मेरा एक काज कीजिएगा, आने वाली एक्सपायरीज में कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा कि निफ्टी के लेवल्स कौन से हैं और बैंक निफ्टी के लेवल्स कौन से निकल करके आ रहे हैं, ये भी जरूर लिखिएगा। इसी तरह से प्रोफेशनल Trading की ओर छोटे-छोटे कदम बढ़ाते रहिए और एक समय आएगा जब आपका आकलन बेमिसाल बेजोड़ हो जाएगा। और यही लक्ष्य है इस कार्यक्रम का, इस वीडियो चैनल का। अपना ख्याल रखिएगा और अपने आसपास स्वच्छता रखिएगा। धन्यवाद आप सबका। जय हिंद, जय भारत।